हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप लोग। आज मैं बात करने वाला हूँ grey hair के ऊपर। तो बहुत सारे लोग इस प्रॉब्लम को फेस कर रहे हैं, उनके क्लाइंट के 100% grey coverage नहीं हो पाते हैं, वो टाइमिंग भी प्रॉपर रखते हैं तो भी उनके grey hair कवर नहीं हो पाते हैं। तो आज का जो मेरा टॉपिक होगा वो प्रॉपर grey hair के ऊपर होगा। इसमें मैं आप लोगों को वे भी बताऊँगा किस तरीके से आपको एप्लीकेशन करनी है, कहाँ पर पहले एप्लीकेशन करनी है, कहाँ पर आपको बाद में एप्लीकेशन करनी है। ये सारा टॉपिक मैं आज आप लोगों को समझाने वाला हूँ। तो अगर आपने पहले की वीडियो नहीं देखी है पार्ट वन से लेके अब तक की, तो पहले उन वीडियोस को देखो, क्योंकि आज का जो टॉपिक होगा उसमें मैं जो वर्ड यूज़ करने वाला हूँ थोड़े से एडवांस वर्ड यूज़ करूँगा जो आपको समझ नहीं आने वाला है, ठीक है। तो grey hair होते कैसे है ये? आ, ये ग्रे आपके बहुत सारे कारण से हो सकते हैं। अगर आपकी अच्छी डाइट नहीं है, अगर आप स्मोकिंग करते हैं, आ, या फिर आप टेंशन लेते हैं, या फिर आप बहुत सारे कारण होते हैं, जेनेटिक भी होता है। आ, अगर आपके पापा के है तो भी आपके grey hair जल्दी हो जाएंगे, ठीक है। एज का भी होता है, अगर आप ज़्यादा एज के हो गए तो भी grey hair हो जाते हैं, ठीक है। तो ये बहुत सारे कारणों से होता है grey hair. तो मैंने पुराने टॉपिक में आप लोगों को बताया था कि हमारे कोर्टेक्स लेयर के अंदर हमारे पिगमेंट होते हैं, ठीक है। तो हमारी फर्स्ट लेयर होती है क्यूटिकल लेयर, एंड सेकंड जो लेयर होती है वो होती है हमारी cortex layer, and third layer होती है हमारी मेडुला। तो जो ये हमारे पिगमेंट होते हैं वो हमारे कोर्टेक्स लेयर के अंदर, इसके अंदर होता है पिगमेंट, ठीक है। इसके अंदर क्या होता है, हमारा पिगमेंट होते हैं। तो आप जब भी देखोगे grey hair तो समझ लेना उसके अंदर ये पिगमेंट नहीं है, यहाँ पर हमारे पिगमेंट होते हैं। तो जब आपके बालों में के अंदर से पिगमेंट ख़त्म हो जाते हैं तो इसकी जगह एयर ले लेती है, इसकी जगह हवा ले लेती है। यहाँ पर पिगमेंट निकल जाते हैं और यहाँ पर क्या हो जाता है, हवा घुस जाती है, जिसके वजह से आपके grey hair नजर आते हैं, ठीक है। तो आपने ये वाला टॉपिक पहले नहीं देखा है तो पहले इस वीडियोस को देख लेना, पुरानी वीडियोस को, ठीक है। तो हमारे कोर्टेक्स लेयर के अंदर पिगमेंट होते हैं। कौन कौन से पिगमेंट होते हैं? रेड, येलो एंड ब्लू। जब ये तीनों के तीनों पिगमेंट बालों में नहीं होते तो आपके hair ग्रे होते हैं, ठीक है। तो चलो आगे बढ़ते हैं। और हर बार की तरह आपको क्या करना है, अपनी नोटबुक और अपना पेन भी पास रखें, जो भी आपके डाउट होते हैं उसको नोट करो और लास्ट में कमेंट में पूछ सकते हो, ठीक है। मैंने आपको बताया था कि आप कंपनी वालों ने क्या करा हुआ है, बेस कलर ट्यूब्स बनाई हुई है। बेस मतलब अगर क्लाइंट के तीन नंबर के hair थे तो तीन नंबर की कलर ट्यूब्स भी बनाई हुई है, चार नंबर के hair थे तो चार नंबर की कलर ट्यूब भी है, ठीक है। तो ये क्लाइंट ने सभी कलर ट्यूब्स बनाई हुई है। तो कभी भी क्लाइंट के grey hair होते हैं तो आप इनमें से ही बेस कलर लेते हो, ठीक है। अगर तीन नंबर के क्लाइंट के hair है, उनके grey hair है, तो आप तीन नंबर की कलर कलर ट्यूब लोगे। अगर चार नंबर के क्लाइंट के hair थे तो आप चार नंबर की कलर ट्यूब लोगे। ये आपको जब लेनी है कलर ट्यूब, जब क्लाइंट के फाइन hair है, पतले बाल है, तो ही आपका grey hair 100% कवर होएगा। अगर थिक hair हो गए तो उसके लिए क्या करा हुआ है कंपनी वालों ने, इन hair के लिए जिद्दी कलर ट्यूब्स बनाई है, जैसे three point double zero, four point double zero, two point double zero, five point double zero. ये जितनी भी कलर ट्यूब्स होती है ये हमारे थिक बालों के लिए होती है, मोटे बालों के लिए ये कलर ट्यूब्स सारी बनाई हुई है, ठीक है। तो मैंने आप लोगों को बताया था जैसी पॉइंट जीरो मतलब जैसी जीरो लग जाती है वो कलर ट्यूब्स हमारी इंटेंस हो जाती है, वो कलर ट्यूब्स हमारी जिद्दी बालों के लिए होती है, ठीक है। तो अगर क्लाइंट के hair कवर नहीं हो रहा है तीन नंबर से या चार नंबर से, तो आपको क्या करना है, थ्री पॉइंट डबल जीरो या फोर पॉइंट डबल जीरो इस टाइप की कलर टिप्स लेनी है। ये इंटेंस होती है, जैसे डार्क इंटेंस, ठीक है, इंटेंस, ये ब्राउन इंटेंस। तो ये जितनी भी कलर ट्यूब्स हैं हमारे इंटेंस में आ जाती है, ठीक है। तो आप इसको क्या बोलने वाले हो, इंटेंस बोलने वाले हो, जैसे लाइट ब्राउन इंटेंस। तो आप ये चीज़ बिल्कुल ध्यान रखो, बालों का टेक्सचर को चेक करो, उनका टेक्सचर कैसा है, उनके डायमीटर कैसा है, उनके थिक बाल है या फाइन बाल है। अगर फाइन बाल है तो आप नॉर्मल शेड ले सकते हो, अगर उनके थिक बाल है तो आप पॉइंट वाली कलर ट्यूब लो। ये चीज़ बिल्कुल ध्यान रखना। और प्लस ये तो खाली था बेस कलर, ठीक है। अब क्लाइंट क्या कहता है कि मुझे फैशन शेड भी चाहिए और बेस आ, मेरे grey hair भी कवर होने चाहिए, ठीक है। क्लाइंट को फैशन शेड के साथ साथ grey hair भी कवर करना है, तो आप वहां पर क्या करने वाले हो, तो वहां पर आपको क्या करना होता है, अगर क्लाइंट के hair zero to thirty percent grey hair है, ठीक है, zero to thirty percent grey hair है, तो आपको यूज करना है सिर्फ फैशन शेड। कोई भी फैशन शेड आप जो भी क्लाइंट मांगता आप कर सकते हो, 5.5, 6.3, मतलब कोई भी फैशन शेड अगर क्लाइंट मांगता आप कर सकते हो, ठीक है। अगर क्लाइंट के zero to thirty percent grey hair है खाली, अगर क्लाइंट के thirty to fifty percent grey hair है तो आपको यहाँ पर क्या करना है, आपको base shade plus fashion shade, ये दोनों कलर ट्यूब्स को आपको मिक्स करना है। बेस कलर ट्यूब भी और फैशन शेड भी आपको मिक्स करनी है। अब कितना परसेंट बेस शेड लेना है, कितना परसेंट फैशन शेड लेना, अब ये देखो, देखो zero to thirty percent grey hair है तो आपको खाली फैशन शेड करोगे, grey hair कवर हो जाएंगे। अगर thirty to fifty percent grey hair है तो आपको यहाँ पर बेस शेड लेनी है ट्वेंटी फाइव परसेंट और फैशन शेड लेनी है आपको सेवेंटी फाइव परसेंट, ठीक है। तो आप इस तरीके से लोगे।
और अगर 50 टू 70% Grey Hair है तो आप यहाँ पर क्या लेने वाले हो, यहाँ पर आपको लेना है बेस शेड, ठीक है, ये वाली लाइन अलग है, base shade plus fashion shade ही लोगे। यहाँ पर आप फिफ्टी फिफ्टी आप मिक्स कर दोगे, 50% आप बेस शेड लोगे और प्लस 50% आप फैशन शेड लेने वाले हो, ठीक है। तो मैं एक एग्जांपल देता हूँ, जैसे क्लाइंट को 6.3 कलर चाहिए, 6.3 कलर चाहिए तो आपको 6 नंबर देखना, आपको बेस देखना, ये क्या चीज़ है, आपका बेस है, तो आपको 6 नंबर का ही बेस कलर लेना है। अगर क्लाइंट को 5.3 कलर चाहिए तो आपको 5 नंबर का ही बेस कलर लेना है। और अगर क्लाइंट को 5.5 कलर चाहिए तो आपको 5 का ही बेस लेना है। अगर आपको आपके क्लाइंट को 5.35 चाहिए तो आपको 4 नंबर का बेस कलर लेना है। मतलब जो भी आपने फैशन शेड लिया है उसी का ही आपको बेस शेड लेना पड़ेगा, ठीक है। आपको ये वाली डिजिट देखनी पड़ेगी, तो इसी के अकॉर्डिंग आप फैशन शेड के साथ बेस कलर मिक्स करोगे, ठीक है। 50 टू 70% हमारा हो चुका था, अब हम 100% पे आते हैं। अगर क्लाइंट के 100%, 70 टू 100% Grey Hair है तो आपको सिंपल ही बेस कलर ही यूज़ करना पड़ेगा, ठीक है, बेस कलर बस। वहाँ पर आप क्लाइंट को साफ मना कर देना है कि आपके Grey Hair कवर नहीं हो पाएगा। अगर आप क्लाइंट के ऊपर फैशन शेड यूज़ करोगे तो क्लाइंट के बालों पे ट्रांसपेरेंट लुक आने वाला है, ठीक है ना, वो Grey Hair कवर होएगा ना आपका फैशन शेड आएगा, ठीक है। तो क्लाइंट के अगर ज़्यादा Grey Hair हैं तो आपको खाली बेस कलर करना है, ठीक है। ये चीज़ बिल्कुल ध्यान रखना, आपको बेस खाली जो डिजिट होती है वो आपको कहाँ पर यूज़ करना है, जो फाइन hair है। डबल डिजिट वाले जो इंटेंस वाले होते हैं जैसे three point double zero, four point double zero, five point double zero, वो आपको कहाँ यूज़ करनी है, जो जिद्दी बाल है जिसके बाल बहुत मोटे हैं। फैशन शेड आपको इस तरीके से यूज़ करनी है। अगर 30% Grey Hair है तो आप डायरेक्ट फैशन शेड यूज़ कर सकते हो। अगर आपके क्लाइंट की Grey Hair ज़्यादा है तो आप उसके अकॉर्डिंग उसके अंदर बेस कलर भी मिक्स करना है, ठीक है। ये तो आ जाता हमारा नॉर्मल। तो अब ऐसे भी क्लाइंट आते हैं जिन्होंने मेहंदी यूज़ करी हुई है, तो मेहंदी वाले बालों पे टोन आपको कौन सी दिखती है, आपको ऑरेंज या रेड टोन देखने को मिलेगी। आपको मेहंदी वाले बालों पे ये दोनों टोन देखने को मिलती है। अब आप क्लाइंट के बालों पे, मेहंदी वाले बालों पे कलर तो कर देते हो आप, 3 नंबर या 4 नंबर कलर कर देते हो, उनके Grey Hair भी कवर हो जाते हैं, बट उनके जो मेहंदी वाले बाल होते हैं उनकी जो टोन होती है रेड ऑरेंज, वो उनके बालों पे रह जाती है। तो वहाँ पर आपको क्या करना होता है, रेड को कट करने के लिए जैसे ग्रीन हो गया, ऑरेंज को कट करने के लिए ब्लू हो गया, तो आपको बेस कलर के अंदर ये दोनों कलर ट्यूब्स मिक्स करनी है। ये हमारा कटर होता है, ठीक है। ये आपको मेहंदी वाले टोन को कट करनी पड़ेगी, तो ये चीज़ बिल्कुल ध्यान रखा करो। आपको यहाँ भी बहुत सारी प्रॉब्लम कर देते हैं, ठीक है। तो और कहाँ कहाँ गलती आप करते हो, आप मिक्सिंग रेशियो में गलती करते हो। तो जो भी कलर ट्यूब्स का मिक्सिंग रेशियो है, अगर वन रेशियो वन है तो आप प्रॉपर वन रेशियो वन रिकवर करो, अंदाजे से मत डालो, ठीक है। वन रेशियो वन पॉइंट फाइव है तो आप प्रॉपर ही रखो। अगर आपका मिक्सिंग रेशियो ऊपर नीचे हो जाता है तो भी आपके grey hair कवर नहीं हो पाते हैं। अगर आपने टाइमिंग प्रॉपर नहीं रखा है, अगर आपने टाइमिंग 45 मिनट अगर है तो आपने प्रॉपर 45 मिनट नहीं रखा है तो भी आपकी grey hair कवर नहीं हो पाएगी, ठीक है। तो आपका मिक्सिंग रेशियो हो गया, टाइमिंग हो गया, और भी बहुत सारे कारण होते हैं। जैसे आपने सबसे पहले, चलो प्रोसीजर ही हम देख लेते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले जैसे आपने हेड वॉश किया, प्रोसीजर आप लिख भी सकते हो जैसे जैसे मैं आप लोगों को बता रहा हूं। पहले आप क्या करोगे, क्लाइंट का हेड वॉश करोगे। तो फर्स्ट स्टेप होगा आपका हेड वॉश। आप प्रॉपर हेड वॉश करोगे, कंडीशनर अप्लाई नहीं करोगे, सिर्फ आपको क्या करना है, शैम्पू के साथ करना है, ठीक है। और उसके बाद आपको क्लाइंट के 100% बालों को ड्राई करना है। 100% ड्राई करोगे, आपके अगर गीले रह जाएंगे तो भी आपका कलर नहीं आएगा। 100% ड्राई करने के बाद तो आपको क्या करना है, कलर की एप्लीकेशन करनी है। कलर की एप्लीकेशन बहुत आपको फाइन फाइन सेक्शन में करनी है। अगर आप रूट टच पर कर रहे हो, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है, कलर की एप्लीकेशन आप किस तरीके से करोगे, ठीक है। तो मिक्सिंग रेशियो प्रॉपर ध्यान रखना आप उसका भी। फोर्थ, जैसे ही आपका टाइमिंग हो जाएगा, जैसे आपने एप्लीकेशन करी, एप्लीकेशन करने के बाद उसके बाद आपको टाइमिंग देखना है 45 मिनट बाद। जो भी कलर टिप्स की टाइमिंग होती है, किसी के 30 मिनट होते हैं तो आप 30 मिनट आप रखोगे। और ये सिर्फ टाइमिंग नहीं होता, टाइमिंग के बाद भी आपको विजिबल चेक करना है कि आपके grey hair कवर हुए हैं या नहीं हुए हैं, ठीक है। तो एप्लीकेशन आपने कर दिया, आपने टाइमिंग भी प्रॉपर रख दिया, आपके क्लाइंट के grey hair कवर हो चुके हैं। अब आप क्या करोगे, हेड वॉश करोगे। यहाँ पर आपको क्या करना है, शैम्पू प्लस कंडीशनर आपको यूज करना है, ठीक है। यहाँ पर आप दोनों चीज़ें यूज़ करोगे, पर शैम्पू आपको हार्ड शैम्पू यूज़ नहीं करना है। अगर आप हार्ड शैम्पू यूज़ करोगे तो भी आपका कलर निकल जाएगा। यहाँ पर आपको क्या करना है, sulphate free, paraben free shampoo use कर सकते हो, या फिर कलर प्रोटेक्शन आप शैम्पू यूज़ कर सकते हो, ठीक है। आपको माइल्ड शैम्पू यूज़ करना है यहाँ पर एंड में। स्टार्टिंग में आपको क्लोरिंग फाइन शैम्पू यूज़ कर सकते हो, हार्ड शैम्पू यूज़ कर सकते हो, पर लास्ट में जब आपका कलर हो जाएगा तो आपको सल्फेट फ्री या पैराबेन फ्री शैम्पू यूज़ करना, और या फिर आप कलर प्रोटेक्शन शैम्पू भी यूज़ कर सकते हो। तो ये चीज़ बिल्कुल ध्यान रखनी है आपको, छोटी छोटी चीज़ें जो आप गलतियाँ करते हो, ठीक है।
और जब आपका ये सारा प्रोसीजर हो जाएगा उसके बाद आपको क्या करना है, एक बार दोबारा से चेक करने hair को, प्रॉपर क्लाइंट के hair कवर हुए हैं या नहीं हुए हैं, ठीक है, ये चीज़ भी बिल्कुल ध्यान रखना। तो अब आपका एप्लीकेशन की टेक्निक मैं आप लोगों को बता देता हूँ, कलर की एप्लीकेशन किस तरीके से करनी है, ठीक है। तो मैं उसके लिए कुछ हेड आपको बना के दिखा देता हूँ। ये चीज़, ये hair है, देखो पहले आपको पहचान करनी है, बालों की पहचान करो अच्छे से। अगर क्लाइंट के ये वाले hair है आठ नंबर के, ये hair है चार नंबर के, एंड ये वाले जो hair है ये है इनके वाइट बाल, ठीक है, पूरे grey hair बाल है, मतलब इसके अंदर तो पिगमेंट ही नहीं है, ठीक है। ये इनके कौन से hair है, grey hair है। तो आप मुझे ये बताओ कि सबसे ज़्यादा, मतलब सबसे जो जल्दी कलर आने वाला है कौन से बालों पे आने वाला है? आपको कलर करना है तीन नंबर का कलर, आपको तीन नंबर का कलर करना है। आपने सेम टाइमिंग पे एप्लीकेशन करी है तो कमेंट बॉक्स में भी बताना तो मैंने सही बताया क्या नहीं। तो तीन नंबर पे आपको बालों को लेके जाना है, ठीक है। आपका आठ नंबर का एक hair है, आपका एक चार नंबर का hair है, एक आपका grey hair है, हंड्रेड परसेंट grey hair है। तो आपने सेम टाइमिंग पे एप्लीकेशन करी है तो तीन नंबर पे कौन सा पहले जाने वाला है, रिजल्ट किस पे जल्दी आएगा, आठ नंबर पे आएगा, चार नंबर पे आएगा या grey hair पे आएगा। तो आपका जो रिजल्ट आएगा वो आपका चार नंबर पे जल्दी आएगा। चार नंबर के hair को तीन नंबर पे जाना है, सिर्फ एक लेवल ही तो जाना है ऊपर, ठीक है। तो आपका चार नंबर पे रिजल्ट जल्दी आएगा। उसके बाद आपको एट नंबर पे जल्दी आने वाला है, ठीक है। और सबसे लास्ट में जो रिजल्ट आएगा वो grey hair पे आएगा। इसके अंदर तो पिगमेंट नहीं है, मतलब आठ नंबर में तो पिगमेंट होता है, वो तो है ही नहीं, मतलब दस ग्यारह बारह भी खत्म हो चुका है। तो grey hair पे आपका रिजल्ट जो होता है वो थोड़ा लेट आता है, इसलिए उसमें टाइम लगता है और आपको थोड़ा सा वेट करना होता है उसके लिए, ठीक है। तो अब आते हैं हम वहाँ पर दोबारा से एप्लीकेशन की टेक्निक पे। देखो आपको क्या देखना है, आपको क्लाइंट के hair को देखना है। अगर क्लाइंट के hair स्कैल्प के, मतलब जो नई रूट है उसके ऊपर ज़्यादा हंड्रेड परसेंट grey hair है और नीचे क्लाइंट के hair कम है ग्रे, ठीक है, तो आपको सबसे पहले एप्लीकेशन रूट्स पे करनी है, आप नीचे मत करो। जो हमारी फैशन शेड होती है वो हमारी टेक्निक अलग होती है, ठीक है, वो भी मैं आप लोगों को बताऊंगा, पर अभी हम grey hair की बात कर रहे हैं तो आप फिलहाल इसी को देखो। अगर क्लाइंट के जहां भी आपके क्लाइंट के grey hair ज़्यादा है तो आप पहले एप्लीकेशन वहीं पर ही करो, बाद में आप लेंथ पे करो। अगर क्लाइंट के grey hair यहाँ पर ज़्यादा है तो आप पहले रूट टचअप दो, फिर आप लेंथ पे एप्लीकेशन करो। अगर क्लाइंट के नीचे लेंथ पे अगर वाइट hair ज़्यादा है तो आपको पहले नीचे एप्लीकेशन करनी है और उसके बाद आपको स्कैल्प के रूट्स पे करनी है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको छोटी छोटी चीज़ें पे ध्यान देना है। जोन सा लाइट बाल होता है तो पहले आप उस पर करो, जोन सा डार्क बाल होता है पहले आप उस पर करो। तो ये छोटी सी चीज़ थी जो आपको फॉलो करना है। अगर आपको वीडियो ये समझ नहीं आई है तो आप इसको दोबारा से रिपीट देखो, आपको अच्छे से समझ आएगी, ठीक है। तो आज का हमारा टॉपिक यहीं पर ही ख़त्म होता है। तो मिक्सिंग रेशो पे ध्यान रखना, आपके एप्लीकेशन टेक्निक पे ध्यान रखना, आपके टाइमिंग जो होगी उस पर भी बिल्कुल ध्यान रखना। तो अगर आपको वीडियो अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक करना, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करना है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, अभी के लिए बाय।